जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी शानदार तरीके से चल रही होगी। दोस्तों आपका एग्जाम कब है, आप वीडियो को देखने के बाद लास्ट में ज़रूर बताएं, जिससे कि आने वाले समय में आपके लिए जो इंपॉर्टेंट टॉपिक पे हम वीडियो आपके लिए लाने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पे आपके लिए जो अब आपके आज के इस वीडियो में हम ऐसी रचनाएं करने वाले हैं जो आपको आगे आने वाली शिफ्ट में देखने को मिल सकती हैं, क्योंकि आज ही आपको मैं यहाँ पे जो बताने वाला हूँ कि आज आज कौन सी रचना आपकी पूछी गई थी और उन आपके जो कवि की अगर हम बात करें कि और कौन-कौन सी रचनाएं जो कि आपके पूछे जाने की संभावना बनती है। दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आप सभी देखने के बाद कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों। सबसे पहले अगर हम बात करें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस विद आपके डिटेल के साथ हम देखेंगे कि आपके लिए कौन-कौन सी रचनाएं इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला जो यहाँ पे हमारा प्रश्न दोस्तों बनता है आज का फर्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें आज का, आपके लिए पहला क्वेश्चन दिया गया कि रास पंच पंचाध्यायी के रचनाकार कौन है आपके। दोस्तों आपके लिए इंपॉर्टेंट रचना अगर हम देखें यहाँ पे ये रहने वाली है। आपसे अगर पूछा जाए रास पंचाध्यायी के रचनाकार कौन है आपके दोस्तों इनमें से, तो आप सभी को याद रखना है इसके रचनाकार हैं दोस्तों नंददास। कौन है दोस्तों? इसके रचनाकार हैं नंददास। रास पंचाध्यायी के रचनाकार अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए तो इसके रचनाकार कौन है, आपको याद रखना है नंददास इसके रचनाकार हैं। ठीक है, अगर हम बात करें दोस्तों इनसे रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट की, रास पंचाध्यायी के रचनाकार आपने देखा कौन है आपके नंददास हैं। ठीक है, अगर हम बात करें भक्ति काल में ये आपके अष्ट छाप के कवियों में से एक कवि आपके जाने जाते हैं कौन, नंददास। ठीक है, तो अष्ट छाप के कवियों में से अगर हम देखें तो एक कवि हैं आपके नंददास। अगर हम बात करें तो तुलसीदास के चचेरे भाई, तुलसीदास के चचेरे भाई थे आपके ये। ठीक है, इनके पुत्र का नाम क्या था? इनके पुत्र का नाम था आपके कृष्णदास। और दिए गए ऑप्शंस में से जैसे कि श्री हर्ष, श्री हर्ष के अगर हम देखें यहाँ पे तो आपके नैषाद चरित हो गई, सूरदास की अगर हम देखें तो भ्रमर गीत हो गई, ये रचनाएं आपसे पूछी जा सकती हैं। परमानंद दास की अगर हम बात करें तो ध्रुव चरित हो गई। तो इन सभी रचनाओं को आप याद कर लीजिए दोस्तों, जैसे कि श्री हर्ष की नैषाद चरित, सूरदास की भ्रमर गीत और परमानंद दास की ध्रुव चरित। और आपको मैंने जो क्वेश्चन में कराया कि रास पंचाध्यायी के रचनाकार कौन है, तो आपको याद रखना है नंददास। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन और भी शानदार आप सभी के साथ यहाँ पे हम करने वाले हैं कि महादेवी वर्मा का जो प्रथम काव्य संकलन कौन सा है आपके इनमें से। दोस्तों महादेवी वर्मा का प्रथम काव्य संकलन कौन सा है, और आपके डेली के शिफ्ट में आप देखते हैं जो रचनाएं पूछी जा रही हैं आपके इनमें से ही कई रचनाएं आपके पूछी जा चुकी हैं। दोस्तों याद रखिएगा महादेवी वर्मा का प्रथम काव्य संकलन आपसे पूछा गया है। और अगर हम बात करें यहाँ पे आपका जो राइट आंसर हो जाएगा निहार हो जाएगा। दोस्तों क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर? निहार आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में हम सभी कंप्लीट डिटेल आप सभी के साथ देख लेते हैं। क्वेश्चन बनेगा कहाँ से, सभी क्वेश्चन यहीं से बनने वाले हैं। दोस्तों याद रखिएगा, निहार जो है ना महादेवी वर्मा का पहला कविता संग्रह है, ठीक है। इनका जो प्रथम संस्करण है ना 1930 में गांधी हिंदी पुस्तक भंडार प्रयाग द्वारा आपके देखे तो प्रकाशित हुआ था आपके। अगर हम बात करें इसकी भूमिका किसके द्वारा लिखी गई थी दोस्तों, तो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ने लिखी थी। किसने लिखी थी? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ने लिखी थी इसकी भूमिका। और इस संग्रह में महादेवी वर्मा ने 1923 ईस्वी से लेकर 1929 ईस्वी तक के बीच कुल अगर हम बात करें सैंतालीस कविताएं संग्रहित हैं आपके। जो इस संग्रह है इसमें अगर हम बात करें सैंतालीस कविताओं का संग्रह देखने को मिलता है। अब इनकी कुछ अन्य रचनाएं भी हैं और इनके वर्ष भी हैं, क्वेश्चन बनेंगे यहीं से दोस्तों, देख लीजिए एक बार सभी को। देखिए यहाँ पे दोस्तों आपकी बात करें निहार जो कि वर्ष है 1930, रश्मि इनकी रचना है 1932 में, नीरजा इनकी रचना है दोस्तों 1934 में, शांत गीत इनकी रचना है 1936, दीप शिखा इनकी रचना है आपके महादेवी वर्मा की 1942, सप्तपर्णा अगर हम बात करें यहाँ पे तो 1959 सप्तपर्णा और अनुदित, और प्रथम आयाम 1974 और अग्निरेखा 1990। तो इतने आपको यहाँ पे इनकी जो रचनाएं हैं, कृतियाँ आपको याद रखना है, क्योंकि महादेवी जो है ना आपके, अगर हम बात करें कवित्री होने के साथ साथ ही विशिष्ट गद्यकार भी थी आपके, विशिष्ट गद्यकार भी थी आपके महादेवी वर्मा। दोस्तों आपको इन सभी रचनाओं को याद कर लेना है और ये पीडीएफ भी आपको कुछ टाइम बाद आपको ग्रुप पे मिल जाएगा। ग्रुप में में ज्वाइन करने के लिए दोस्तों आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप सभी ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, शानदार क्वेश्चन। कुमार संभवम के रचयिता कौन है दोस्तों? इन वीडियो को आप सभी शेयर कर दीजिएगा एक बार अपने सभी दोस्तों के साथ। दोस्तों आप सभी सपोर्ट जरूर करें, आप सभी शेयर जरूर किया करें वीडियो को, जिससे इसी तरह से इंपॉर्टेंट टॉपिक पे हम आपके लिए वीडियो लाते रहें, क्योंकि आप सभी का एक शेयर एंड लाइक ही आपको हमें मोटिवेशन प्रोवाइड करता है, जिससे कि हम आपके लिए और भी बेहतर कंटेंट प्रोवाइड करने का प्रयास करते हैं। दोस्तों कुमार संभव आपसे पूछा गया कुमार संभवम के रचयिता कौन है आपके इनमें से? आप सभी को याद रखना है दोस्तों कुमार संभवम के रचयिता अगर आपसे पूछा जाए तो अगर हम बात करें कुमार संभवम के रचयिता में से आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन अगर हम देखें तो वी आपका करेक्ट आंसर है दिए गए ऑप्शंस में से, वी आपका राइट आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से, ठीक है। अगर हम बात करें इसके बारे में डिटेल तो देखिए कुमार संभवम जो रचना है ना ये संस्कृत का महाकाव्य है। किसका महाकाव्य है? संस्कृत का महाकाव्य है, ठीक है, जो शिव पार्वती के पुत्र कार्तिकेय की कथा पर आधारित है आपके दोस्तों। किस पर आधारित है? शिव पार्वती के जो पुत्र हैं कार्तिकेय, इनकी कथा पर आधारित है आपका कुमार संभवम। और इसके रचयिता अगर हम देखें तो आपका सेकंड ऑप्शन आपने किया, ठीक है, राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं दोस्तों, कनुप्रिया के रचनाकार कौन है आपके इनमें से? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपसे डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जा सकता है आने वाली शिफ्ट में, क्योंकि अभी दोस्तों आपके 15 डे आपके चलने वाली है आपकी परीक्षा। अगर हम बात करें आपके MP patwari की, कनुप्रिया के रचनाकार कौन है दोस्तों आपसे पूछा जाए तो आप सभी लगा दीजिएगा डायरेक्टली आंसर कि आपके धर्मवीर भारती। दोस्तों धर्मवीर भारती की अगर हम देखें तो रचना है आपके कनुप्रिया, ठीक है, धर्मवीर भारती की रचना है दोस्तों कनुप्रिया, ठीक है। आप सभी का राइट आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं दोस्तों, नमक का दरोगा कहानी के लेखक का नाम क्या है? नमक का दरोगा कहानी के लेखक का नाम क्या है? यशपाल, भीष्म साहनी, अमरकांत या प्रेमचंद। हम एक एक लेखक की अगर हम बात करें तो उनके सभी रचनाओं के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जितने भी ऑप्शन आपको दिए गए हैं। दोस्तों याद रखिएगा, नमक का दरोगा जो आपकी कहानी है इसके लेखक कौन है आपके दोस्तों याद रखिएगा, इसके लेखक कौन है आपसे पूछा जाए तो आपको याद रखना है यशपाल। इसके लेखक कौन दोस्तों याद रखिएगा, यशपाल इसके लेखक हैं। ठीक है, अगर हम बात करें दोस्तों हिंदी साहित्य के, यशपाल की अगर हम बात करें हिंदी साहित्य के प्रेमचंदोत्तर युगीन कथाकार हैं अगर हम बात करें ये, और इन्हें साहित्य एवं शिक्षा के क्षेत्र में भारत सरकार द्वारा 1970 में पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था। आपके यशपाल को अगर हम बात करें 1970 में पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था। अब अगर हम बात करें इनकी कौन सी रचना पूछेगी, जितने भी रचनाएं इंपॉर्टेंट है सभी हमने यहाँ पे डिस्कस आपके साथ करने वाले हैं। पहली इनकी रचना है दिव्या, किसकी रचना है? यशपाल की। देशद्रोही, झूठा सच, दादा कामरेड, अमिता, मनुष्य के रूप, मेरी तेरी उसकी बात जो कि एक उपन्यास है, ये भी आपको याद रखना है कि कौन क्या है आपके उपन्यास है, ऐसा भी क्वेश्चन बन सकता है। पिंजड़े की उड़ाना, या अगर हम बात करें ये एक इनकी रचना है। फिर आपकी बात करें फूलों का कुर्ता, फूलों का कुर्ता, भस्मावृत चिंगारी, धर्मयुद्ध, सच बोलने की भूल जो कि एक कहानी संग्रह है, इंपॉर्टेंट है आपके लिए, सच बोलने की भूल, सच बोलने की भूल एक कहावा एक कहानी संग्रह है आपका और इनकी रचना है यशपाल की। चक्कर क्लब जो एक व्यंग संग्रह है, देखो चक्कर क्लब जो कि एक व्यंग संग्रह है, ये भी अगर हम देखें यशपाल की है। तो दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन आपके बन सकते हैं, आप इन सभी को एक से दो बार आप वीडियो को देख सकते हैं और पीडीएफ के थ्रू आप सभी रिवाइज कर सकते हैं। ठीक है, आज आपके बात करें भीष्म साहनी की रचनाएं आपके पूछी गई थी आपके आज के शिफ्ट में, अगर आपने एनालिसिस देखा होगा। देखिए दोस्तों भीष्म साहनी को अगर हम बात करें ना, हिंदी साहित्य में प्रेमचंद की परंपरा का अग्रणी लेखक माना जाता है। दोस्तों इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लीजिएगा। हिंदी साहित्य में प्रेमचंद की परंपरा का अग्रणी लेखक माना जाता है किसे? भीष्म साहनी का। ठीक है, भीष्म साहनी को। वे मानवीय मूल्यों के लिए अगर हम देखें हिमायती रहे और इन्होंने विचारधारा को अपने ऊपर कभी हावी नहीं होने दिया। देखिए इनकी रचनाएं आप सभी याद रखिएगा, सिर्फ आपको याद रखना है रचनाएं इनकी, जैसे कि झरोखे इनकी रचना है, तमस दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तमस आपकी इनकी रचना। ठीक है, वसंती, मेरी प्रिय कहानियाँ, मेरी प्रिय कहानियाँ, भाग्य रेखा, वांगचू, निशाचर दोस्तों अगर हम बात करें इनकी एक रचना इंपॉर्टेंट है, जैसे हानूश हो गई, माधवी हो गई और कबीरा खड़ा बाजार में, कबीरा खड़ा बाजार में। तो ये दोस्तों ये सभी रचनाएं किसकी है? तो याद रखिएगा भीष्म साहनी की सभी रचनाएं हमने यहाँ पे इंपॉर्टेंट आपकी डिस्कस कर ली हैं। अब आपसे आपके आने वाले शिफ्ट में पूछी जा सकती है अमरकांत से। दोस्तों 1925 से लेकर 17 फरवरी 2014 तक अगर हम देखें और हिंदी साहित्य में प्रेमचंद के बाद यथार्थवादी धारा के प्रमुख कहानीकार थे आपके कौन? अमरकांत। किसके बाद? प्रेमचंद के बाद अगर हम बात करें तो यथार्थवादी धारा के प्रमुख कहानीकार थे आपके कौन? अमरकांत। ठीक है, इनकी जो रचनाएं हैं जैसे कि जिंदगी और जोक, देश के लोग, मौत का नगर, मित्र मिलन, कटीली राह के फूल, ग्राम सेविका, सुखजीवी और बीच की दीवार। ठीक है, सुखजीवी और बीच की दीवार। तो ये क्या है आपके, ये दोस्तों अमरकांत की सभी रचनाएं आप सभी के साथ हमने डिस्कस किया। ठीक है, अब हम देख लेते हैं थोड़ा सा प्रेमचंद के बारे में। ठीक है, इनका नाम अगर हम देखें धनपत राय श्रीवास्तव भी था आपके जो नाम से जाने जाते थे और हिंदी और उर्दू के सर्वाधिक लोकप्रिय उपन्यासकार, कहानीकार एवं विचारक थे आपके। ठीक है, इनकी रचनाओं की अगर हम बात करें जैसे सेवा सदन आपके प्रेमचंद की रचना है, प्रेमाश्रम हो गई, रंगभूमि हो गई, निर्मला दोस्तों आपके डेली के शिफ्ट में अगर हम देखें तो आपके पूछी गई है निर्मला। ठीक है, गबन इनकी एक रचना है आपके प्रेमचंद की। ये रचनाएं किनकी बात कर रहे हैं हम? प्रेमचंद की रचनाओं की बात कर रहे हैं। ठीक है, प्रेमचंद की। कर्मभूमि, गोदान, ये लगभग अगर हम देखें अगर हम देखें तो डेढ़ दर्जन उपन्यास। और कफन, कफन अगर हम देखें तो इनकी एक रचना है पूष की रात, पंच परमेश्वर, बड़े घर की बेटी, बूढ़ी काकी और दो बैलों की कथा। ठीक है, ये कहानियां हैं आपके, जैसे कफन, पूष की रात, पंच परमेश्वर, बड़े घर की बेटी, बूढ़ी काकी, दो बैलों की कथा, ये क्या है आपकी कहानियां हैं। तो ये किनकी आपके प्रेमचंद की। ठीक है, अगर हम बात करें तो इन्होंने हिंदी समाचार पत्र जागरण तथा साहित्यिक पत्रिका हंस का भी अगर हम बात करें तो संपादन और प्रकाशन किया था आपके। ठीक है, और हिंदी कहानी तथा उपन्यास के क्षेत्र में 1918 से 1936 तक के कालखंड को हम किस नाम से जानते हैं? प्रेमचंद युग या प्रेमचंद युग कहा जाता है। प्रेमचंद युग अगर हम बात करें तो कहा जाता है जो टाइम पीरियड है 1918 से 1936 का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके। पूंजीवादी सभ्यता पर जो कुकुरमुत्ता के बयान के बहाने करारा व्यंग्य किया गया था, तो जो ये कुकुरमुत्ता है आपकी किसकी रचना है, ये आपको बताना दोस्तों। कुकुरमुत्ता जो है किसकी रचना है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, मोहन राकेश, भीष्म साहनी और फणीश्वरनाथ रेणु। किसकी रचना है दोस्तों? आप सभी को याद रखना है। अगर हम बात करें ये आपकी किसकी रचना है तो आप सभी को याद रखना है, आपका ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा। ठीक है, फर्स्ट आंसर आप सभी का राइट आंसर है दोस्तों। जितने भी ऑप्शन दिए गए उनके बारे में हम एक बार रचनाएं देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकते हैं। ठीक है, जैसे मोहन राकेश की रचनाओं में आती है अंधेरे बंद कमरे, अंतराल, ना आने वाला कल, किसकी रचना है? मोहन राकेश की रचना है। आषाढ़ का एक दिन, आधे अधूरे, लहरों का राजहंस, परिवेश, शाकुंतलम, ये सभी रचनाएं दोस्तों किसकी है? तो आपको याद रखना है मोहन राकेश की रचनाएं हैं। ठीक है, भीष्म साहनी की रचनाओं का हमने अभी डिस्कस किया है, झरोखे, तमश, बसंती, मेरी प्रिय कहानियाँ, भाग्यरेखा, वांगचू, निशाचर, हानुष, माधवी, कबीरा खड़ा बाजार में। तो ये सभी रचनाएं भीष्म साहनी की हो गई। अगर हम बात करें फणीश्वर नाथ रेणु की रचनाओं की, दोस्तों ये जो है ना आपके हिंदी भाषा के साहित्यकार थे और इनके पहले उपन्यास जो है मैला आंचल, मैला आंचल इनका उपन्यास है आपका फणीश्वर नाथ रेणु का, जो कि आपके एग्जाम में अभी प्रीवियस शिफ्ट में पूछा जा चुका है, जिसके लिए इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था आपके। किसके लिए? मैला आंचल जो इनका उपन्यास है आपके। ठीक है, इसे बहुत एक तरह से ख्याति या प्रसिद्धि मिली थी। ठीक है, तो इनकी और भी रचनाएं जैसे परती परिकथा, दीर्घ तपा, कितने चौराहे, कितने चौराहे अगर आपसे दोस्तों पूछा जाए कि किसकी रचना है तो आपको याद रखना है फणीश्वर नाथ रेणु की रचना है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की रचनाएं याद कर लीजिएगा एक बार, जैसे अनामिका हो गई, परिमल हो गई आपकी इन्हीं की रचना है, गीतिका, गीतिका हो गई, फिर कुकुरमुत्ता, फिर अणिमा और बेला। ये सभी जो रचनाएं दोस्तों इंपॉर्टेंट है, आप याद कर लीजिएगा। किसकी रचना है? सूर्यकांत त्रिपाठी की रचना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कर लेते हैं, सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन थे आपके इनमें से? सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन थे दोस्तों आपके इनमें से? आप सभी को याद रखना है सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन थे आपके, तो आपको याद रखना है महावीर प्रसाद द्विवेदी। कौन थे दोस्तों? महावीर प्रसाद द्विवेदी थे सरस्वती पत्रिका के संपादक। ये अगर हम बात करें कहाँ से प्रकाशित होती थी तो आपके दोस्तों यह 1900 से अगर हम बात करें, यानी कि सरस्वती पत्रिका का जो प्रारंभ हुआ था इलाहाबाद से प्रकाशित होती थी। इसके प्रकाशक आपके महावीर प्रसाद द्विवेदी थे। बाद में इसका जो प्रकाशन है झांसी और फिर कानपुर से होने लगा था। तो शुरुआती तौर पे अगर हम देखें तो इलाहाबाद से, फिर झांसी और फिर कानपुर से इसका प्रकाशन होने लगा था। इसके प्रकाशक याद रखिएगा महावीर प्रसाद द्विवेदी। अन्य जो विकल्प दिए गए जैसे माखनलाल चतुर्वेदी की जो पत्रिका है कर्मवीर 1921 जबलपुर से आपके प्रकाशित होती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मदन मोहन मालवीय की अभ्युदय है 1907 काशी, और भारतेंदु हरिश्चंद्र की आपके भारतेंदु हरिश्चंद्र की है कवि वाचन सुधा, ठीक है, कवि वाचन सुधा। और जो काशी है ना आपके दोस्तों ये मासिक, पाक्षिक और साप्ताहिक अगर हम देखें तो ये आपके प्रकाशन इसका होता है आपके, ठीक है। तो ये सभी आप सभी रचनाएं याद कर लीजिएगा जो इनकी पत्रिकाएं हैं आपके, माखनलाल चतुर्वेदी की कर्मवीर, मदन मोहन मालवीय की अभ्युदय और भारतेंदु हरिश्चंद्र की कवि वाचन, ठीक है, सुधा, ठीक है। तो ये आप सभी यहाँ पे याद कर लीजिए। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। हिंदी की प्रसिद्ध रचना जो है दोस्तों निर्मला के रचनाकार कौन है? हिंदी की प्रसिद्ध रचना है दोस्तों निर्मला। निर्मला के रचनाकार कौन है आपके इनमें से दिए गए ऑप्शंस में से? आप सभी याद रखिएगा दोस्तों निर्मला की रचना, अगर हम निर्मला के रचनाकार कौन है दोस्तों याद रखिएगा, अभी मैंने बताया भी आप सभी को कि मुंशी प्रेमचंद की रचना है दोस्तों। निर्मला मुंशी प्रेमचंद की रचना है दोस्तों, आप सभी याद रखिएगा। इनके एक बार रचना एक बार हम और डिस्कस कर लेते हैं, जैसे प्रेमा, प्रेमा हो गई, प्रतिज्ञा हो गई, गोदान हो गई, प्रेमाश्रय हो गई, रंगभूमि हो गई, कर्मभूमि हो गई। निर्मला जो है उपन्यास हिंदी के उपन्यास सम्राट कहे जाते हैं, मुंशी प्रेमचंद की रचना है आपके। और इनके अन्य उपन्यास जो कि आपके आने वाले शिफ्ट में पूछे जाएंगे वो आप सभी को यहाँ पे याद रखना है। प्रेमा, प्रतिज्ञा, गोदान, प्रेमाश्रम, रंगभूमि और कर्मभूमि, ये तो आपको याद ही हो जाएगी, कर्मभूमि रंगभूमि, यानी अगर हम बात करें किसकी है, प्रेमचंद की है। तो दोस्तों जयशंकर प्रसाद की रचनाएं आपके पूछी गई हैं, जैसे कि स्कंदगुप्त आपके देखें तो जयशंकर प्रसाद की रचना है, सज्जन हो गई और ध्रुव स्वामिनी, ध्रुव स्वामिनी, ठीक है, चंद्रगुप्त, ये सभी आपके किसकी रचना है, जयशंकर प्रसाद की रचना है। रामधारी सिंह दिनकर उर्वशी, ठीक है, उर्वशी इनकी रचना है, कुरुक्षेत्र इनकी रचना है, रश्मिरथी और अर्धनारीश्वर, रश्मिरथी और अर्धनारीश्वर, तो ये सभी रचनाएं किसकी है, रामधारी सिंह दिनकर की रचनाएं हैं। वृंदावन लाल वर्मा की रचनाओं में अगर हम बात करें तो मृगनयनी, गढ़कुंडार, लगन और आपके बात करें संगम, ठीक है, जितने भी इंपॉर्टेंट है वो हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं दोस्तों, इसमें से प्रेमचंद द्वारा रचित कौन सी रचना है? इनमें से प्रेमचंद द्वारा रचित कौन सी रचना है, जैसे तमस हो गई, गबन हो गई, गुनाहों का देवता, मैला आंचल।
कौन सी है? गबन। दोस्तों गबन जो है ना आपके ये मुंशी प्रेमचंद की रचना है आपके। गबन जो है ना मुंशी प्रेमचंद की रचना है। दोस्तों आपको याद रखना है तमश अभी हमने देखा है कि भीष्म साहनी की रचना है 1973 एंड मैला अंचल जो है फणीश्वरनाथ रेणु की है 1954 और गुनाहों का देवता जो है ना दोस्तों धर्मवीर भारती की है 1949, धर्मवीर भारती की है 1949। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए दोस्तों कि साहित्य दर्पण के रचनाकार कौन है? साहित्य दर्पण के रचनाकार कौन है? स्टार लगा लीजिएगा, पूछा जा सकता है आपके आने वाले शिफ्ट में। दोस्तों साहित्य दर्पण के रचनाकार हैं दोस्तों विश्वनाथ। कौन है दोस्तों? विश्वनाथ है साहित्य दर्पण के रचनाकार। ठीक है, आप सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पे देख लीजिएगा कि साहित्य दर्पण जो है संस्कृत भाषा में लिखा गया एक साहित्य विषयक ग्रंथ है, जिसके रचयिता कौन है? पंडित विश्वनाथ हैं। और विश्वनाथ का समय जो है चौदहवीं शताब्दी में अगर हम देखें तो बताया जाता है। और मम्मट के जो काव्य प्रकाशक के समान अगर हम देखें तो साहित्य दर्पण भी साहित्य साहित्यालोचना का एक प्रमुख ग्रंथ है आपका, जो साहित्य दर्पण है। इसके रचनाकार याद रखिएगा विश्वनाथ हैं। और जो अदर आपके ऑप्शन दिए गए जैसे दंडी, दंडी जो है दस कुमार चरित, काव्यादर्श, भवभूति जो है इनकी रचना जैसे उत्तर रामचरित, मालती माधव, आपसे यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। हर्षवर्धन की है रत्नावली और प्रदर्शिका, रत्नावली और प्रदर्शिका, ये जो रचनाएं आपके अभी एग्जाम में नहीं पूछी गई हैं, आपसे पूछी जा सकती हैं। और उत्तर रामचरित और मालती माधव भवभूति के हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कर लेते हैं, कामायनी के रचनाकार कौन है आपके इनमें से? कामायनी के रचनाकार कौन है दोस्तों आपसे पूछी गई है आपके ये कामायनी। कामायनी अगर हम बात करें हिंदी भाषा के एक महाकाव्य है और इसके रचनाकार कौन है दोस्तों? जयशंकर प्रसाद। इसके रचनाकार कौन है? जयशंकर प्रसाद इसके रचनाकार हैं। आप सभी को याद रखना है। यह आधुनिक छायावादी युग के सर्वोत्तम और प्रतिनिधि हिंदी महाकाव्य है अगर हम देखें ये आपका कामायनी। और प्रसाद जी की अंतिम काव्य रचना है जो कि कब प्रकाशित हुई थी दोस्तों? कब प्रकाशित हुई थी आपको वर्ष याद रखना है 1936 में। कब प्रकाशित हुई दोस्तों? 1936 में आपके प्रकाशित हुई थी। ठीक है, नेक्स्ट कर लीजिएगा क्वेश्चन कि सुभद्रा कुमारी चौहान की रचना इनमें से कौन सी है? सुभद्रा कुमारी चौहान की रचना कौन सी है? कौन सी आपके? वीरों का कैसा हो बसंत, वीरों का कैसा हो बसंत किसकी रचना है? सुभद्रा कुमारी चौहान की रचना है। हिंदी की प्रमुख कवित्री हैं आपके ये, और इनके दो कविता संग्रह तथा तीन कथा संग्रह जो कि प्रकाशित हुए हैं। और इनकी प्रसिद्ध एक रचना कविता है आपके झांसी की रानी। दोस्तों याद रखिएगा झांसी की रानी जो है ना आपके इन्हीं की रचना है आपकी सुभद्रा कुमारी चौहान की। ठीक है, कविता है आपके। Then आपके देखिए जैसे पल आपके सुमित्रा नंदन पंत की जो आपके पल्लव, पल्लव जो है ना सुमित्रा नंदन पंत की है। उर्वशी आपको बताया है रामधारी सिंह दिनकर की है आपके। सुहागी के नुपुर ये आपके अमृतलाल नागर की है। सुहागी के नुपुर जो है ना दोस्तों अमृतलाल नागर की है आपके। ठीक है, नेक्स्ट कर लेते हैं क्वेश्चन शगुन ही अगुण ही नहीं कुछ भेदा और गावहि मुनि पुराण बुध वेदा। ये जो आपके बालकांड के अंतर्गत अगर हम देखें जो रामचरितमानस के अंतर्गत बालकांड है, जो इसमें यह कथन किसका है आपका कि सगुन ही अगुण ही नहीं कुछ भेदा, नहीं कछु भेदा और गावहि मुनि पुराण बुध वेदा। ये अगर हम देखें तो शिव जी का, किसका है दोस्तों ये कथन? ये शिव जी का कथन है। ठीक है दोस्तों, रामचरितमानस की अगर हम बात करें इसकी रचना तुलसीदास जी ने 1574 ईस्वी में अगर हम देखें तो इसकी आपकी रचना की थी आपके, ठीक है, तुलसीदास ने। इसमें अगर हम देखें सात कांड देखने को मिलते हैं दोस्तों, यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकते हैं। सात कांड इसमें देखने को मिलते हैं, बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदर कांड, लंका कांड और उत्तरकांड। ये सात कांड देखने को मिलते हैं। ठीक है, तुलसीदास जी की अन्य महत्वपूर्ण रचनाएं जैसे कवितावली दोस्तों तुलसीदास की रचना है, गीतावली हो गई, फिर दोहावली हो गई, विनय पत्रिका हो गई। तो ये सभी रचनाएं आपके में से आपकी ज़्यादातर पूछी गई हैं आपके एग्जाम में और आगे आने पूछे जाने वाले है आपके आने वाले एग्जाम में, आने वाले शिफ्ट में। ठीक है, जैसे रामानंद की है आपके राम रक्षा स्त्रोत, विष्णुदास की है रामायण कथा, ईश्वरदास की है आपके भरत मिलाप और अंगद पैज। ठीक है, तुलसीदास की और भी रचनाएं जैसे अगर हम देख लेते हैं, जैसे रामचरितमानस का वर्ष क्या है 1574, विनय पत्रिका 1585, कृष्ण गीतावली 1571, कवितावली, फिर पार्वती मंगल, जानकी मंगल। तो मंगल जिसमें लगा है ना आपके, आपके बात करें तुलसीदास की। जैसे कि एक है रामलला नेहछू, रामलला नेहछू, तो ये सभी आपके बात करें तो इनकी रचनाएं हैं। जैसे लालदास की रचनाओं में अगर हम देखें अवध विलास है और सेनापति की है कवित्त रत्नाकर, ये भी आप सभी याद रखिएगा। ठीक है, पूछी जा सकती है आपके। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, लीलाधर जोड़ी द्वारा रचित कविता कौन सी आपके इनमें से, तो आप सभी याद रखिएगा दोस्तों लीलाधर जगूड़ी द्वारा रचित कविता कौन सी, तो मेरा ईश्वर, मेरा ईश्वर इनके द्वारा रचित है आपके, और आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना बनती है। ठीक है, रचित कविता है आपके मेरा ईश्वर। ये समकालीन कविता के समादित कवि हैं और इनकी कृति जो है अनुभव के आकाश में चांद को 1997 में साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था। इनकी जो रचना है आपके आकाश में चांद को 1997 में साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था। और इनके और भी जैसे कविता संग्रह हैं शंख शंखमुखी शिखरों पर, ठीक है, फिर नाटक पांच बेटे और गद्य मेरे साक्षात्कार, ये इन्हीं के हैं आपके। फिर जैसे कि आपसे पूछा जाए पूरा हिंदुस्तान मिलेगा, यह कविता जो प्रगतिवादी कवि केदारनाथ अग्रवाल द्वारा रचित है, पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में पूरा हिंदुस्तान मिलेगा किसकी है, केदारनाथ अग्रवाल की। बादल राग, बादल राग दोस्तों ये आपकी निराला जी की प्रसिद्ध कविता है। बादल राग जो है ना निराला जी की प्रसिद्ध कविता है। ठीक है, छाया मत छूना, ये अगर हम बात करें किसकी है, गिरिजा कुमार माथुर की, इंपॉर्टेंट है। छाया मत छूना किसकी है, गिरिजा कुमार माथुर जी की है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, फणीश्वर नाथ रेणु द्वारा रचित कहानी कौन सी दोस्तों, तो फणीश्वर नाथ रेणु द्वारा रचित कहानी जो है ना आपके दोस्तों आप सभी याद रखिएगा लाल पान की बेगम। ठीक है, इंपॉर्टेंट अगर हम देखें तो आपके लिए बन जाता है क्वेश्चन। फणीश्वर नाथ रेणु द्वारा रचित आपका कहानी है लाल पान की बेगम। ठीक है, अगर हम बात करें लाल पान की बेगम जो कि ठुम-, ठुमरी संग्रह में संकलित है आपका 1956 में अगर हम देखें तो ये आपके एक तरह से संकलित आपकी कहानी है और यह इलाहाबाद से प्रकाशित कहानी पत्रिका के जन, जो जनवरी 1957 के अंक में प्रकाशित आपके हुई थी, ठीक है। लाल पान की बेगम, जिसमें कि ग्रामीण नारी की एक आकांक्षा का सहज अंकन मिलता है। प्रमुख पात्र बिरजू और मखनी थे, प्रमुख पात्र जो थे इसके, इस कहानी के, ठीक है। फणीश्वरनाथ रेणु हिंदी के प्रसिद्ध आंचलिक कहानीकार व उपन्यासकार आपके थे, ठीक है। अगर हम बात करें इनकी और भी रचनाएं, जैसे मैला अंचल उपन्यास है, ये भी आपको मैंने अभी बताया है। आदिम रात्रि की महक, ये कहानी संग्रह है दोस्तों, याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। कुछ अन्य रचनाएं भी हैं, जैसे आपकी बात करें रामधारी सिंह दिनकर की एक इंपॉर्टेंट है, सूखी नदी का पुल, सूखी नदी का पुल। दो बैलों की कथा मैंने आपको अभी बताया कि ये मुंशी प्रेमचंद द्वारा रचित हिंदी कहानी है, ठीक है। उसने कहा था, ठीक है, उसने कहा था 1915 में चंद्रधर शर्मा गुलेरी द्वारा लिखी गई कहानी है, उसने कहा था, ठीक है। लास्ट प्रश्न यहाँ पे आज की इस क्लास का कि पद्मावत किस भाषा में लिखा गया हाँ काव्य है पद्मावत। दोस्तों याद रखिएगा, पद्मावत अगर हम बात करें अवधी भाषा में लिखा गया काव्य है। पद्मावत जो है अवधी भाषा में लिखा गया काव्य है। इसके रचनाकार कौन है दोस्तों याद रखिएगा, मालिक मोहम्मद जायसी हैं। और अगर हम बात करें किस काव्यधारा के कवि थे ये, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सूफी काव्यधारा के कवि थे मालिक मोहम्मद जायसी। यह महाकाव्य दोस्तों जो है आपके चौपाई और छंदों में लिखा गया है। किसमें लिखा गया? चौपाई और छंदों में लिखा गया है। कुछ अन्य भी है, जैसे ब्रज भाषा से अगर हम देखें तो सूरदास है, इनकी रचनाएं हैं सूरसागर, सूरसारावली, साहित्य लहरी, ठीक है। हिंदी की अगर हम बात करें, हिंदी से अगर हम देखें तो प्रेमचंद, और हिंदी भाषा से अगर हम देखें तो प्रेम, प्रेमचंद है, जिनकी रचनाएं हैं गोदान, गबन, नमक का दरोगा, ठीक है। और लास्ट अगर हम देखें हैं आपके मैथिली, मैथिली अगर हम देखें मैथिली भाषा से विद्यापति हैं, इनकी रचनाएं याद रखिएगा कीर्तिलता और कीर्ति पताका, कीर्तिलता और कीर्ति पताका। तो दोस्तों ये आज के यहाँ पे कंप्लीट होते हैं सभी, अगर हम बात करें आज के इस वीडियो के इम्पोर्टेंट जो आपकी रचनाएं हैं। दोस्तों वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। आपको कंटेंट जो यहाँ पे प्रोवाइड किया जा रहा है अगर आपको आपके लिए बेहतर है, आपके लिए हेल्पफुल हो रहा है, तो आप सभी इस वीडियो को शेयर जरूर करें अपने सभी दोस्तों के साथ। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आगे आने वाले एग्जाम के लिए बेहतर कंटेंट के साथ आपको बेहतर वीडियो आपको प्रोवाइड होने वाले हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.